हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी आज की इस video में। आज हम आपको batane ja rahe hain कि kaise आप अपने Aadhar card में registered mobile number को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस video में ham aapko दो मेथड बताएंगे जिससे आप अपने Aadhar card में registered mobile number को देख पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने गूगल को ओपन कर लेंगे। गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें U I D A I type करके सर्च करना होगा। टाइप करके सर्च करते ही हमें सबसे पहली वाली लिंक पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद हमारे पास नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे हम अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद हमारे पास U I D A I का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और डाउनलोड आधार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों, नए पेज पे आने के बाद हमें फिर से थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और चेक आधार वैलिडिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद हमारे पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सिंपली हम अपना आधार नंबर एंटर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम अपना आधार नंबर एंटर कर लेते हैं। तो दोस्तों, हमने Aadhar card एंटर कर लिया है। अब हम कैप्चा को एंटर करेंगे। कैप्चा को एंटर करने के बाद सिंपली हमें प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। थोड़ी देर बाद हमें कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका स्टेट, जेंडर और आपके mobile number के लास्ट के थ्री डिजिट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, कुछ सिक्योरिटी रीज़न की वजह से आपको केवल मोबाइल के लास्ट के थ्री डिजिट ही देखने को मिलते हैं, पूरा नंबर शो नहीं होता। तो चलिए अब दोस्तों नेक्स्ट मेथड की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, अब सिंपली आपको गूगल पे दोबारा आ जाना है और सर्च बार में आयुष्मान कार्ड डाउनलोड लिखकर सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके पास ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहली वाली लिंक पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास एक नया इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर Aadhar card वाले ऑप्शन पे हमें टिक करना होगा।
इसके बाद हमें स्कीम वाले सेक्शन में पी एम जय को सिलेक्ट करना होगा।
इसके बाद हम अपने स्टेट को सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद हमें अपना आधार नंबर एंटर करना होगा। तो दोस्तों, स्कीम, स्टेट और आधार नंबर सिलेक्ट करने के बाद हम टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
जैसे ही आप जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल के लास्ट के चार डिजिट आपके सामने शो हो जाएंगे।
आप इन लास्ट चार डिजिट का यूज़ करके आप अपने mobile number का पता कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।